हेलो इन्वेस्टर्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पे। तो आज के वीडियो में हम एक बार फिर से देखने वाले हैं चारों आईपीओस के latest grey market premium and उसके हिसाब से लिस्टिंग गेन के बारे में। तो इन चारों आईपीओस में हम बात करने वाले हैं Venus IPO, LIC IPO, Delhivery IPO and Prudent IPO के बारे में। तो चलिए एक एक करके सब जानते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं delivery IPO के बारे में, जो कि कल ही क्लोज हो चुका है। एंड अगर अलॉटमेंट की बात करें तो वो है 19 मई को एंड लिस्टिंग देखने को मिलेगी 24 तारीख को। अगर इसके फाइनल सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखें तो क्यू आई बीज में 2.66 टाइम्स, एन आई एस में 0.30 टाइम्स सब्सक्राइब हुआ है, यानी कि इसमें हमें इतना सब्सक्रिप्शन देखने को नहीं मिला है। रिटेल कैटेगरी की बात करें तो इसमें सरप्राइजिंगली पूरा आईपीओ भी नहीं भरा है एंड 0.57 टाइम्स ही भरा है। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर अभी आंख बंद करके पैसा नहीं लगा रहे हैं। अगर एम्प्लॉय कैटेगरी की बात करें तो उसमें भी 0.27 टाइम सब्सक्राइब हुआ है एंड टोटल सब्सक्रिप्शन देखें तो 1.63 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। तो जैसा इसका सब्सक्रिप्शन है वैसे ही ग्रे मार्केट में भी इसका कम डिमांड देखने को मिल रहा है एंड अभी कोई भी ट्रेड इसमें चलता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि इसके GMP अभी नहीं चल रहे हैं। तो इसमें हमें काफ़ी बुरी लिस्टिंग की आशा दिख सकते हैं। अगले आईपीओ की बात करें तो वो है LIC IPO, तो जिसका कि अलॉटमेंट आ चुका है, हमने कल भी आपको बताया था। अगर इसके ग्रे मार्केट की बात करें तो ये काफ़ी अनकंसिस्टेंट देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक दिन बढ़ रहे हैं तो एक दिन घट रहे हैं। यहाँ पे अगर आज के ग्रे मार्केट की बात करें तो यहाँ पे फिर से रिकवरी आती हुई दिखी है एंड माइनस तीस रुपये जो चल रहा था वो माइनस ट्वेंटी थ्री तक आता हुआ दिखा है। हालांकि अभी ये नेगेटिव में ही चल रहा है, तो अभी आज के हिसाब से इसमें डिस्काउंटेड लिस्टिंग की उम्मीद लगा सकते हैं। अगर मार्केट अच्छा रहा तो इसमें हमें लॉस तो नहीं होगा और वैसे भी हम रिटेलर्स को तो डिस्काउंट मिला हुआ है, तो उसके आसपास भी अगर लिस्ट होता है तो भी हम इसमें लॉस में नहीं रहेंगे। तो देखते हैं लिस्टिंग के दिन क्या होता है। अब अगर आगे वेनस आईपीओ की बात करें तो वो भी कल ही क्लोज हो चुका है एंड अलॉटमेंट उसका भी 19 को एंड लिस्टिंग 24 को होने वाली है। अगर क्यू आई बीस की बात करें तो 12.02 टाइम्स एंड एन आई एस में 15.66 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। तो अभी भी इतने पैसे नहीं लगे जितने Q I Bs and N I S her IPO में लगाते हैं। तो इसका सीधा सा कारण LIC IPO से भी जुड़ा हुआ है क्योंकि काफ़ी पैसे वहाँ पे फंसे हुए हैं। तो अगर रिटेलर की बात करें तो उन्होंने 19.04 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब किया है एंड टोटल सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है 16.3 वन टाइम्स। तो जैसे कि यहाँ पे Q I Bs and N I S ने इतने पैसे नहीं लगाए तो इसके GMP में भी हमें गिरावट देखने को मिली है एंड वो काफ़ी हद तक गिर के अभी अठारह रुपये पे आके रुके हुए हैं। तो यहाँ पे भी लिस्टिंग गेन पे हमें संकट आता हुआ दिखा है, मगर इसमें आगे पॉजिटिव गेन की उम्मीद हम लगा सकते हैं अगर मार्केट और भी अच्छा होता है तो। अब अगर आखिरी आईपीओ की बात करें तो वो है prudent IPO जो कि परसों क्लोज हो चुका है एंड इसका अलॉटमेंट देखें तो 18 मई एंड लिस्टिंग 23 मई को होने वाली है। इसका सब्सक्रिप्शन हमने कल वाले वीडियो में देखा था तो उसके बारे में हम बात करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। हम अगर GMP की बात करें तो इसमें अभी भी कोई ट्रेड होता हुआ नहीं दिखा है, तो इसके लिए इसमें भी हमें बुरी लिस्टिंग देखने को मिल सकती है। तो ये थे रिसेंट में चल रहे आईपीओ के GMP एंड लिस्टिंग गेन की कहानी। इस आईपीओ के अलावा भी और भी तीन आईपीओ आ रहे हैं जो कि अगले वीक आने वाले हैं, जिसका कि अभी ग्रे मार्केट में ट्रेड नहीं हो रहा है, तो हमने यहाँ पे इस इसको कवर नहीं किया है। अगर आप वो आईपीओ के बारे में जानना चाहो तो आप ये वीडियो ज़रूर चेक कर सकते हो, लिंक आपको ऊपर आई कार्ड पे एंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।